बात करेंगे ग्लैंड फार्मा के बारे में जो तेरह सौ रुपये पे कामकाज कर रहा है। दिन की शुरुआत हम देखेंगे तो सीधा सीधा एक डाउनफॉल के साथ शुरू हुआ है। ये डाउनफॉल बहुत ज़्यादा स्टिफ था। अधिक जानकारी के लिए हमें यही पता चलता है कि अब इसका जो 1300 का लेवल है ये फिलहाल एक सपोर्ट लेवल बन चुका है। अब देखिए 1300 का लेवल सपोर्ट लेवल के बारे में मैंने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग 1300 का जो ये नंबर है ना, ये बड़ा स्ट्रॉन्ग था। यही सपोर्ट लेवल फिलहाल बना हुआ है और यहाँ से अगर आपको एक नीचे ब्रेक डाउन मिलता है तो अगला आपका पड़ा होगा सीधा 1200। वहाँ से रुकेगा नहीं, क्योंकि 1300 से 1200 आने में इसको वक्त नहीं लगेगा, क्योंकि वहाँ से हमने दो दिन पहले ही हमने रिजेक्ट यहाँ पे एक रिवर्सल देखा है। 1200 से रिवर्स होके 1300 क्रॉस कर गया था, ब्रेक यहाँ पे ब्रेकआउट मिला था, वहाँ से फिर अब वापस आ रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि 1300 के नीचे अगर चला जाता है तो फिर अगला पड़ाव 1200 होगा, और यहाँ से अगर ऐसा नहीं होता तो आप देखिए मार्केट को आपको थोड़ा समय देना पड़ेगा। यहाँ पे चार्ट पे अगर आपको दिखता है कि फिर थोड़ा ऊपर जा रहा है, 1300 के ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो हो सकता है कि ये पूरे दिन भर में इसी रेंज में घूमे और बाद में जाके आपको 1400 का ब्रेकआउट देखने को मिलेगा।